हेलो एवरीवन, आप सभी दोस्तों का स्वागत करते हैं एक और नई इंपॉर्टेंट वीडियो में। सो इस वीडियो में बात करने वाले हैं NTPC green energy IPO के रिलेटेड। यदि आप एनटीपीसी लिमिटेड कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं तो किस तरीके से कौन सी इंपॉर्टेंट्स यहाँ पे अपडेट है जो कि आने वाले समय में एनटीपीसी की कंपनी के शेयर प्राइस को ऊपर ले जाने के लिए और ड्राइव करने के लिए किस तरीके की रोल प्ले कर सकती है, इन सभी पॉइंट्स के रिलेटेड इस वीडियो में बात करने वाले जो भी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है उसके साथ। सो वीडियो को इन तक देखिए और ऐसे ही रेगुलर इंपॉर्टेंट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए ताकि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहे। यहाँ पे यदि हम लोग इकोनॉमिक्स टाइम्स के आर्टिकल्स में आपको जो न्यूज़ पब्लिश की गई है उसकी यदि हम लोग बात करते हैं तो देख सकते हैं कि आपको एनटीपीसी प्लान कर रही है कि इस कंपनी की आईपीओ जो अदा यहाँ पे देखा जाए तो एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी आर्म्स जो है एनटीपीसी के तहत काम करती है, वही सब्सिडी अलग से लिस्ट होते हुए देखने को मिलेगी इन फ्यूचर। इससे पहले NTPC green energy limited company की जो स्टेक थी वो बेचने की प्लानिंग चल रही थी। 20% स्टेक की बात करें तो आपको मलेशिया पेट्रोलियम जो यहाँ पे कंपनी है इस कंपनी को बाइंग करने की प्लानिंग चल रही थी और जो भी यहाँ पे कन्वर्सेशन चल रहा था वो पूरी तरीके से कन्वर्सेशन यहाँ पे फेल होते हुए देखने को मिल चुकी है। 20% स्टेक इस कंपनी की बात करें एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी की तो यहाँ पे बिकने की प्लानिंग चल रही थी, लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो ये प्लानिंग आपको स्टॉप हो चुकी है, जिसके कारण से अब आने वाले समय में जो इस यहाँ पे जो सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग अब एनटीपीसी की बात करें तो यहाँ पे ग्रीन एनर्जी जो लिमिटेड कंपनी होगी वो अलग से इस पैसे के लिए आईपीओ ला सकती है। और आईपीओ लाने की प्लानिंग जो चल रही है इसके पीछे की वजह की एक ही वजह, जो फंड रेज करना चाहती थी वो फंड रेज यहाँ पे नहीं हुई है, तो अब आईपीओ के थ्रू यहाँ पे फंड रेज इन फ्यूचर कर सकती है। देखा जाए तो बुक बिल्ड इशू यहाँ पे हो सकती है, यानी कि जो आईपीओ लाई जाएगी वो आने वाले समय में इस कंपनी की आईपीओ आते हुए देखने को मिल सकती है। और कंपनी के रिलेटेड बात करें तो नेगोशिएशन चल रही थी डील के रिलेटेड, वो नेगोशिएशन स्टॉप होने की वजह से आपको इस कंपनी की आईपीओ के लाने की प्लानिंग चल रही है। तो जब भी इस कंपनी की आईपीओ आएगी तो काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्स मिलने की पॉसिबिलिटी और चांस रहेगी, क्योंकि आने वाले समय में जिस तरीके की फ्यूचर में ग्रीन एनर्जी लिमिटेड कंपनी के बारे में कोई भी कंपनी होगी और ग्रीन एनर्जी आपको नाम उस कंपनी के साथ जुड़ जाएगी तो वहाँ पे आपको अच्छे रिटर्न्स इन फ्यूचर मिलते हुए देखने को मिल सकती है, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो पॉलिसी है वो पूरी तरीके से कार्बन न्यूट्रल करने की, उसमें आपको ग्रीन एनर्जी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी, जिसके कारण से आने वाले समय में इस कंपनी की बात करें तो यहाँ पे जब भी आईपीओ लाई जाएगी तो उस समय वैल्यूएशन अच्छी रखी जाती है, तो काफ़ी बेहतरीन रिस्पॉन्स मिलने की चांस और पॉसिबिलिटी रहेगी। देखा जाए तो पूरी तरीके से जो स्ट्रेटजिक इन्वेस्टमेंट जो प्लानिंग चल रही थी लाने के लिए वो आपको अब आते हुए नहीं देखने को मिलेगी। यहाँ पे एनटीपीसी की बात करें तो यहाँ पे जो आने वाले समय में अब आईपीओ के थ्रू ही पैसे रेज करने की प्लानिंग चलेगी। वैसे देखा जाए तो 15 रिन्यूएबल एनर्जी एसेट एनटीपीसी के पास है, जो कि आने वाले समय में जो भी फंड की रिक्वायरमेंट होगी, इस सब्सिडी की बात करें एनटीपीसी की, तो यह सब्सिडी पैसा रेज करने के लिए आईपीओ लाते हुए देखने को मिल सकती है। वैसे देखा जाए तो जो इस कंपनी की रिन्यूएबल एनर्जी जो एम है वो 60 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी 2032 तक यहाँ पे जो प्लानिंग है वो रेज करने की प्लानिंग चल रही है, जिसके अकॉर्डिंग काफ़ी फंड्स की रिक्वायरमेंट होगी। उसी कारण से आने वाले समय में इस कंपनी की आईपीओ आते हुए देखने को मिल सकती है। जब आईपीओ आएगी तो यहाँ पे इस कंपनी की बात करें तो एनटीपीसी, यहाँ पे एनटीपीसी लिमिटेड कंपनी जो पहले से ही लिमिटेड लिस्टेड है, इसकी यदि हम लोग बात करें तो इसी की subsidiary company NTPC green energy limited अपने आईपीओ इन फ्यूचर लाते हुए देखने को मिल सकती है। देखा जाए तो 1.59% की गिरावट के साथ आपको क्लोजिंग थर्टीन ऑफ अप्रैल को देखने को मिली थी। वैसे देखा जाए तो इस कंपनी ने जिस तरीके से अपने लो से लेकर हाई तक की बात करें तो काफ़ी बेहतरीन रिटर्न्स, कोविड में जो गिरावट आई हुई थी उस गिरावट से लेकर अभी तक के रिटर्न्स की बात करें तो उस गिरावट में आपको कंपनी के शेयर प्राइस एटी रुपीज़ पर आपको देखने को मिली थी। और अभी देखा जाए तो कंपनी की जो शेयर प्राइस करंटली कारोबार कर रही है वो आपको वन हंड्रेड सेवेंटी थ्री पर कारोबार कर रही है, यानी कि हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स इस कंपनी ने इतने शॉर्ट टाइम फ्रेम में देती हुई देखने को मिल चुकी है। इन शॉर्ट टाइम फ्रेम में इतनी बेहतरीन रिटर्न्स के पीछे की वजह की बात करें तो जो मेनली वजह आपको देखने को मिली है कि यदि हम लोग बात करें तो देख सकते हैं कंपनी की बुक वैल्यू one hundred forty six rupees आपको देखने को मिल रही है। और कंपनी की जो शेयर प्राइस लो लगी हुई थी कोविड में, उस समय जो गिरावट आई थी 2022 में, तो उस समय कंपनी की शेयर प्राइस एटी रुपीज़ पर कारोबार कर रही थी। अपने बुक वैल्यू से काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट में कारोबार करने की वजह से इस तरीके की आपको तेज़ी इस कंपनी की शेयर प्राइस में देखने को मिल रही है। अभी भी देखा जाए तो अपने जो एवरेज इस कंपनी की पी रेशियो है, देखा जाए तो मीडियम पी रेशियो की बात करें तो थर्टीन की है और इसकी अभी नाइन पॉइंट सेवन की पी पर अभी करंटली इसके शेयर प्राइस जो कारोबार कर रही है उसके अकॉर्डिंग देखने को मिल रहा है। तो उसके अकॉर्डिंग यदि हम लोग बात करें तो कंपनी अभी भी अंडर वैल्यू लग रही है, जिसके कारण से आने वाले समय में इस कंपनी के शेयर प्राइस में फिर से तेज़ी आने की पॉसिबिलिटी और चांस काफ़ी हद तक बढ़ते हुए देखी जा रही है। आर ओ ई की बात करें तो लगभग ट्वेल्व पॉइंट सिक्स की है, आर ओ सी की बात करें तो नाइन पॉइंट टू थ्री की देखने को मिल रही है और फेस वैल्यू की बात करें तो टेन रुपीज़ कंपनी की फेस वैल्यू है। और इंडस्ट्री की पी रेशियो की बात करें तो लगभग नाइन्टी के आसपास है। तो यहाँ पे देखा जाए तो अभी भी अपनी इंडस्ट्री के पी रेशियो की बात करें या इस कंपनी की मीडियम जो एवरेज इस कंपनी के मैक्सिमम जो चार्ट पैटर्न्स के अकॉर्डिंग पी रेशियो निकल कर आती है उससे अंडर वैल्यूड अभी भी कंपनी के शेयर प्राइस लग रही है, जिसके अकॉर्डिंग आने वाले समय में इस कंपनी के शेयर प्राइस में तेजी आने की पॉसिबिलिटी और चांस काफ़ी हद तक बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। देखा जाए तो कंपनी की ईपीएस की बात करें तो ईपीएस देख सकते हैं अभी भी आपको 35 के आसपास देखने को मिल रही है। और अभी करंटली कंपनी की पी रेशियो की बात करें तो आपको नाइन के आसपास चल रही है। और वैसे कंपनी की मीडियम पी रेशियो की बात करें तो यहाँ पर ट्वेल्व पॉइंट थ्री की है, जो कि अभी भी देखा जाए तो अपने पी रेशियो से काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड कंपनी के शेयर प्राइस लग रही है। कंपनी के बारे में यदि हम लोग देखते हैं तो जो शेयर होल्डिंग्स पैटर्न जो अपडेट की गई है उसकी यदि हम लोग बात करें तो देख सकते हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग 51.10% है। और एफआई की होल्डिंग की बात करें तो एफआई की होल्डिंग पिछले क्वार्टर के मुकाबले अभी भी कंटिन्यूसली बेस पर देखने को मिली 15.61% की।
डीआई की होल्डिंग की बात करें तो thirty point five two percent थी मिनिमम, देखा जाए तो अभी भी thirty point five one percent देखने को मिली है। और पब्लिक के पास सिर्फ और सिर्फ टू परसेंट की स्टेक है, यानी कि देख सकते हैं पब्लिक के पास कुछ भी इस कंपनी के शेयर देखने को नहीं मिल रहा है। यानी कि अभी भी देखा जाए तो लगभग ninety seven percent stake strong है promoters F I D I के पास देखने को मिल रहा है, जिनको इस कंपनी में काफ़ी ज़्यादा आपको विश्वास है कि कंपनी आने वाले समय में काफ़ी बेहतरीन काम कर सकती है। इसी कारण से आपको लगभग देखा जाए तो 46% के आसपास एफ I और डी I इन दोनों को मिलाकर इस कंपनी की स्टेक देखने को मिल रही है। इससे काफ़ी कुछ आपको इंडिकेट हो रही है कि इस कंपनी के शेयर प्राइस में अभी भी आने वाले समय में काफ़ी बड़ी पोटेंशियल है अपसाइड की। और वैसे भी यदि हम लोग देखें तो इस कंपनी के रिलेटेड जब इस कंपनी के शेयर प्राइस 100 के नीचे कारोबार कर रही थी उस समय भी मैंने बताया था कि इस कंपनी के बुक वैल्यू उस समय 120 के आसपास थी, तो वहाँ पे आपको आने वाले समय में 120 के जो लेवल है उसको तो ब्रेक करते हुए मिनिमम देखने को मिल सकती है, वही यहाँ पे होते हुए भी देखने को मिली है। तो कंपनी ने जिस तरीके के रिटर्न्स आपको दी थी उसके अकॉर्डिंग यदि हम लोग बात करें तो अभी भी अपने वीकली चार्ट पैटर्न्स को यदि आप ओपन करके देखते हो तो जब तक इस कंपनी के शेयर प्राइस फिफ्टी डेमा के ऊपर कारोबार करती है तब तक इस कंपनी के शेयर को आपको होल्ड करनी चाहिए। अभी भी देखा जाए तो जिस तरीके से यहाँ पे डेड क्रॉस ओवर बनी हुई थी तो उसके बाद गिरावट आई, गिरावट के बाद देखा जाए तो एक गोल्डन क्रॉस ओवर यहाँ पे बनी और इसके बाद से भी काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे तेज़ी इस कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को ऑलरेडी देती हुई देखने को मिल चुकी है। वैसे मैक्सिमम चार्ट पैटर्न्स के अकॉर्डिंग मंथली चार्ट पैटर्न्स आप ओपन करके देखते हो तभी भी अपने 2010 की जो लेवल है उसको ब्रेक करने की कोशिश कर रही है। इसको ब्रेक करती है तो इस कंपनी की जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस रहेगी उसकी यदि हम लोग बात करें तो 240 के आसपास रहने वाली है और इस रेजिस्टेंस को यदि ब्रेक करती है तो काफ़ी बेहतरीन इस कंपनी के द्वारा लाइफ टाइम हाई की बात करें तो यह लाइफ टाइम हाई के जैसे ही ब्रेक करेगी इस कंपनी के शेयर प्राइस में फिर से काफ़ी बेहतरीन तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है। वैसे आपकी क्या ओपिनियन है इस कंपनी के रिलेटेड, और अदानी यहाँ पे देखा जाए तो आपको NTPC green energy limited company के रिलेटेड किस तरीके की एक्साइटमेंट है आपके पास, कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। सो आई होप आपके लिए सारे इन्फॉर्मेशन यूजफुल है। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।